आप यहां नहीं आ सकते है अली साथ चत पर मरम्मत चल रही है तुमने शेयदादी को देखा नहीं तुम कहा हो ना क्यड़ी इतनी देर हो गई और तुम्हारा कोई अधा पता नहीं है तुम्हें कहां ढूंग मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा हूं हिब्लिश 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 राष्टे में मिलेरा ही त्याहे चोर यह तिपाई मुझे करना है क्या मेरी मुधिमे तब्हाए वह लादू फलादू हिब्लिश हिबलीश? इसमान? मैंने सुना तेरी बकरी भाग गई? हाव भई मासुम इंसा मेरा पसंदिदा शिकार मेरे अंदर की बुराई के आगे इनकी खुशी और सच्चाई टिक नहीं सकती इनकी भी नहीं टिकेगी तो मुह क्यो लट नहीं रखा है मकरीब तो भागी है तेरी बीबी थोरी भागी क्या बोला? आज नहीं चोड़ूगा तुझा रोक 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 नहीं नहीं चोड़ूगा मलिक आखा इकबाल लंद हो जादोगर ने मलिका अज़ा आखा ये मलिका की दुनिया चहनुम के तीन दर्वाजे हैं इने बाहर करना आसान नहीं क्योंकि मलिका ने अर दर्वाजे के पीछे खतरनाग पहरेदार बैठाए चहनुम के पहले दर्वाजे का पहरेदार है वो हैवाने एकीज जिसके एक हाथ में वो चावी है और और दूसरे हाथ में जहर की पोटली जाने रास्ते खाली हो गए है और मैं खुल के दवाई मचाऊँगा इंतने इसना बबा मुझे गंदी हवा चाहिए पुलाई चाहिए मुझे इस हवा की आदत नहीं अब इंसानों को भी नहीं रहेगी मैं जहनुम का रखवाला हूँ जहां जाता हूँ एक नया जहनुम कड़ा कर देता हूँ करता हूँ एपिस एपिस एबिस कर दो आप यहाँ आप यहाँ आप यहाँ यहाँ आप बलकी कोई रोती हुई कमों में डूबी बेसहारा लड़की का अक्स है हम इसे नहीं जानते हम अपने अब्बू की पाजशाह शाहनवास की बेटी हैं हमारे अब्बू की तालीम इतनी कच्ची नहीं है और हम यह बात साबित करके रहेंगे हम अपने अब्बू का सर और अपनी मुहबत को नीचे नहीं उन्हें देंगे पाल उन्हें आर आर बाल थिल जन्हें अपन कि है aktivist हुआई कि रखग अगे लगाँ का Nord वार तू हुआ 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 है क्यैक पानी औने में तुञ कर से कर सधतू मैं आगे लिखा था कि हैवाने 21 के पास वो जो जहर है वो इतना ताकतवर है कि वो कि वो पूरे के पूरे मुल्क को तबाह कर सकता है मक्की मक्की बहुत तक्की आज ये कीडे मकोडे मर रहे हैं आज के बाद भगदार का हर इंसान ऐसे ही कीडे मकोडे की मौट मरे गा मेरा जहिर किसी को नहीं बक्षीगा हिबलीश, हिबलीश हैवान हिबलीश को डूंडो चराक के जिन हमें वो चाबी इसी भी अक्तिमत पर चाहिए उसके लिए अगर हमें हमारे पूरे मुल्क की कुर्बानी क्यों नह देनी पुड़े उमें उससे कोई फ़त नहीं पड़ता लेकिन मुसीबत की बात ये है को इसे ढूनने के लिए मेरा जादू काम नहीं करेगा वरना मत अपता उसे धून चुका होता और अब तब तो वह आपके सामने अपना से धुका ही खड़ा होता तो अब हम उससे कैसे डून देंगे आखा इस राज है काहिनाथी किताब के मदद से लेकिन दिकत ये है कि ये अपनी मर्दी से ही मदद करती है अगर इसके मर्दी हो गया तो वह मदद करेगी परना नहीं करेगी अब इस वक्ति इसकी मर्दी नहीं ची तो मदद कर रही है और रुद भाखुद बंद हो गई वाह बखुब, बखुब दोनों मारे जिन्फ और ये अपनी किताब अपनी मर्जी से चलते हैं मेरा मतब है आका एक बात तो तै हो गई राजय कायनाप का दूसरा दर्वाजा उस चाबी से ही खुलेगा जो उसके पास है और हाँ उसमें ये भी लिखा था कि हैवाने अकिस अंधेरा होते ही अंधा हो जाता है यानी अंधाल तो इसका मतलब है दिन में वो जो चाहे वो करता रहे लेकिन रात में जाकर किसी एक जगा पर ठिकेगा तो बस हुए रात का इंतजार करना पड़ेगा उसे ढूंडने का इससे बातरीन मौकर नहीं लेगा जी आगा शहजादी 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 आप बात्शाय सलामत के कमरे में क्या कर रही हैं? शहजादी मैं आपको कहा कहा नहीं ढूंडा आपको महल में ढूंडा, बाजार में ढूंडा, गलियों में ढूंडा और आप यहां क्यो है? आपने पूरे कमरे के क्या हालत बना दिये शय.. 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 शयज़ादी? आप बिना इजाज़ब के बाश्शा सलामत के नम्मे में नहीं जा सकते? यह कैसी आवाज? शयज़ादी आप यही पर रुकिएगा, मैं जा कर देख कर आती हूँ, छीक है? शयज़ादी आप क्या ढून रही है? आप इतना तो बता.. बता दीजी.. यह शयज़ादी का हुख्म है.. कहान आप अंदर नहीं जा सकते? शयज़ादी शोर बढ़ रहा है.. मैं जा कर देख कर आती हूँ.. खुदा के लिए आप कमरे से बाहर मत निकलियेगा.. चीक है? हो सकते हैं बाहर खत रहो.. आप बिना इजाज़त के बाश्चा सलामत के कमरे में नहीं जा सकते.. मुझे बहुत सद्रूरी का है मुझे जाने दो.. यह शहज़ादी का हुक्म है.. मुझे बहुत सरुरी काम है, मुझे जाने दो हमारे अबू की शम्शीर उनके कातिल को सजा भी इसी शम्शीर से मिल ली चाहिए जिसने हमें बगदाद को यतीम कर दिया हम सब को दोका दिया अपने मुल्क के साथ कदारी की और हमारे हमारे मासूम से अलादिन को अपनी चाल में पसाया वो एक शेतान है और उस शेतान को हम यह नहीं रहने तेंके हमें उसे वही भेजना होगा जहां उसे होना चाहिए हम वो चीज़ करेंगे जो आपे बहुत पहले कर दीनी चाहिए थी हम जफर को सगाए मौत देंगे हम जफर को सगाए मौत देंगे हम जब तेंगे हम जफर को सगी हमें हम जफर को सब्सक्राश मौत जब देए हम जफर को सगह जफर को सगय मैं जानता हूँ या आप किस दौर से गुजर रही हैं सोन मिनार में जो कुछी विवा उस राथ इसके बाद में खुद से ही सब कुछ बता देना चाहता थे लेकिन किस्मत ने कभी मौका नहीं दिया और अब जब आप अरब जब तुमने जफर के मुझसे पूरा सच सुन लिया है तो ये सच भी सुन लो कि मैं सुदागर अली नहीं तुम्हारा नक्चडी नक्चडी हम दरवाजे से नहीं आ सकते थे परना हम पित्ती और भार होरे जगडे में उलट जाते लेकिन हमारे पास इन सब चीजों के लिए वक्त नहीं है सिवाए जफर के हैं अपनी आखरी सासे गिनना शुरू कर दे जफर तुने हमें अकिला पन दर्द और आसू दिये और हम उसके बदलित तुझे मोत का तोफ़ा देंगे नक्चडी नक्चडी का आँ गई यह तो काली है यह तो काली है यह तलवार नक्चडी के पास है यह तो वह वाज इस चीज का मुझे टरता सज जानने के बाद मख्चडी अपने गुस्ते पर काबू नहीं कर पाई नचानना हो कहां काई होगी मुझे उसरोकना होगा मैंने आपको पहले नहीं रोका लेकिन आप मुझे मेरे सवालों के जबाब चाहिए यह सब क्या हो रहा है शेजादी अपने अब्बू की यादों के साथ अकेले कुछ वक बिताना चाहती है इसलिए अपम अंदर जाना और नहीं किसी को अंदर जाने देना ठीक है वो जफर को ढूंती हुई उसके कमरे की तरफ गई होगी ख़दा के लिए अभी कुछ मत करना लग चड़ी मैं तुमारे पास आ रहा हूँ बाद्शाथ सलामत के खतल के जूटे इल्जाम में मने अलादीन को मरवाया लोगों की नजरों से पच्छ बचा कर तुमन मिनार कड़ा कर दिया तिन वो अलादीन की रूल ओटाई हमें डराने के लिए बैस क्याकर भगा दिया उसे भी राज काहिनात का पहला दर्वादा भी खोल लिया हमने अब यह सब हमने इसलिए तो नहीं किया कि वो मस्खरा आकर हमारी पूरी मेहनत पर पानी फेर दे है आप हम उस इबलीज को आज उजए कहां तुमते हैं हाँ हाँ एक करेला देंगी मुझे पता है बगदाद में इतने भुकण हैं कि कोई ना कोई तो हमें उसके बारे में पता देगा और हमें हैवाने किसके बारे में परदा चल जाएगा मैं बात बताओ रहे तो परवाला अतल बाट रहा था तो उस वक्त तुम किस काम में मस्रूफ थे मैं हाँ मैं मिर्ची का हल्वा खा रहा था माक थरब कर रहा आखा लगता है आप इस खाक्सवार की तारीफ में चंद अलफास बया कर रही है है अलफा तोड़ा उंचा बोलिये मैं सुनना कहता हूं मुझे अच्छा लगता है मेरी तारीफ अरे बेवकुफ इस्तिहार लगा दिये तो पूरी अवान को पता चल जाएगा कि वो यहां मौजूद है वही तो हम नहीं चाहते वासर शाम हो चुकी है लेकिन तुम्हारी बग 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 बज नहीं होती किसम खुदा की कह रहे हैं किसे कुन से तुहारा वो अंजाम करेंगे ति रहती डुनिया तक मारी चीखे मारा सुल्म और एक इंसान याद रखेगा करेंगे तुहारा आक और शहजादी की नजन भी है शहजादी शहजादी बहुत गुष्से में दिख रही है चचा अगर हमने जल्दी कुछ नहीं किया तो बहुत करपड हो जाएगी तुम शहजादी को समभालो मैं जपर के पीछे जाता ठीक है? ठीक है जाओ प्राश के जिन हमें लगता है ये ताज काइनात की किताब जाएद हमसे कुच के नाचार ये लेकिन ये कुट अबनुवा उस तरफ क्यो इशारा कर रहा है? हाँ, वही मुझे भी समझ में नहीं आरा कि जब बगदाद कस्प से शांदार शांस यहां ख़डा है तो ये उस तरफ इशारा क्यों कर रहा है आखा, मुझे ये लगता है कि ये उस तरफ इशारा कर रहा है, जिस तरफ हैवाने 21 है. चाज, तुम सही कह रहा है उचराग किजिन. शुक्रिया, शुक्रिया. ये खिताब ही हमें है. हैवाने 21 या हिबलीस 24, 25, 26 जो भी है उस तक पहुंचाएगी. चलो, किताब कोई लेकर चलते हैं. पर्र। आगा, अगा, कैसी बाती कर रहे हैंगा? ये, ये राज ये काइनात की किताब है. और इतनी बड़ी किताब को अगर आप बाहर लेकर जाएंगे, तो बहुत खत्रा है. उस हैवान हिबलीस का खुले आम घुमना उससे जादा खत्राक होगा ये, है? अरे पर आकर सूचे, आप क्या कह रहे हैं? अच्छा, ठीक है, हम कुछ नो कुछ सोचते हैं. हाँ, मैं भी सोचता हूँ. तो चलो, ये तय हुआ कि हम इस किताब को साथ में नहीं ले जा सकते हैं. इस पन्ने को तो साथ ले जा सकते हैं. अरे आकर, ये आपने क्या किया? ये कोई मामूली किताब नहीं, ये राज ये काइनाती किताब है. है, हम भी कोई मामूली इंसान नहीं हैं. प्रिस. बुरी काइनात के बनने वाले हैं, बादिशाह. अच्छा, चलें अगर आपको सजना सबरना हो गया हुँ तू. चलिए. किसि किटो टाय हैं, इंसकिटी कि मामूली को खिभी कि बन्णे वालujeत हैं. इंस किप एक कि ऋ bon, कि इंसर आपको खिए. कि इस तरह चीज़े चुपाएंगे तो दिक्कत हो जाएंगे क्या मकलब है अपको यही कि अगर दिल में कोई परेशानी हो तुसे चुपाना नहीं चेहिए क्या देना चेहिए मैतरीन मैतरीन आपकी सला का बहुत बहुत शुक्रिया हम आएंदा से इस बात बहुत फर्माएंगे आदा अखिर इस कमीने के हाथ में क्या है हम इससे सादा देर तक शयजादी को यहां पर नहीं रोक सकते थे पर आका कहां है कहां हो तुम जबार कहां हो तुम जबार यह दोने तिन जल्दवाजी में कहां जा रहे हैं पाल में पता करूंगा पेले मुझे निक्चड की पास माशना है कम से कम यह पगड़ी खो गई मुरा तो नहीं लगेगा दुख तो नहीं होगा क्यू बेगम क्यू बेगम क्यू बेगम जरा चुब भी रहा करो वर रहा ओजार लेके तुम्हारी नाक कतर दूँगी तुम्हारी हर कत्व की वज़ए से नाक तो मेरी रोज कटती है क्या? मैं कह रहा था वजीर आला लगता है हमें अपना खास नहीं बनाना चाहते अबी तो हमारे हात नहीं आ रहे किसम सोने के शर्फिएं की तुम्हारी इंसलाईय जसे हातों तो मिस्वाक की डंडिया नहीं आती वजीर आला हाती है ऐसे कह तो सही रहे हो वजीर आला हमें अपना खास बनाने को तयार ही नहीं है वह इसलिए कि वजीरियाला की इर्दगिर्द दो शक्स भटकते हैं. एक चुनेद्मिया, जो हमारे मददकार हैं. और दूसरा, अली, जो हमारे और वजीरियाला की बीच की दीवार है. बेगम, उस दीवार में खौफ की कील ठोकने का वक्त आ गया है. अब देखते जाओ. नाजनीन, क्या गुल खिलाती है? अरे वह! वह! अरे वह! इत्रुद मेरे लिए! गुलाब का है क्या? गुलाब का है. कसम सोने के अशर्फियों की, इसमें बुल्ती बंद करने वाली बुटी का अर्ख है. अच्छा! अरे तुमें मिला कहां से? वह, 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 इसे मैंने बुल-बुल के इजाद घर से गाया है. और इसका सबसे पहला शिकार बनी हमारी भॉल्तों. इसके अशर से उसकी कैची जैसी जबान को जैसे ताला पड़ गया. अब मैं इसे उस अली के बच्चे के मुपी च्छल को ली, उससे कुछ देर तक उसकी बूलती बंदू जाएगी. फिर वो मुझसे डरेगा तो सही, और फिर वो हमारे और वजीर आला के बीच से खट जाएगा. अरे वा, मेरी चालाक लो मुझी. अब बस, हमें महल जाकर अली को ढूबना है. आका, अच्छा हुआ आप मिल गए. तो सुनिया भी हुआ क्या? आदा. उस पढ़ने को पूरी तरह से पढ़ने का मौका तो मुझे नहीं मिला. लेकिन इतना मैंने जुरूर देख लिया, कि उसवर बना कुतुम नुमा. शहर के किसी सुचसान इलागे की और इशारा करना था. जाफर और जिनों वहीं गया होगी. ठीक है, मुझे सबसे पढ़े लक्षडी से मिल ले. चाचा, अंगोडी चाप, वो हम तुरबबगताद ख़तरे में. में लक्षडी के पीछे जाता हूं, और मेरे पीछे तुम अम्मी की हिपासत के लिए, महलगे आस-पास रहना. ठीक है? जे, बड़ी मुझे से बाजी हाथ आई है नक्चडी, अब कुछ ऐसा मत करना के खेल पलट जाए.